गुरुदेव और माँ गायत्री के चरणों में कोटि कोटि नमन। आप सभी को प्रणाम। शक्तिपात एवं कुंडलिनी जागरण का तत्वदर्शन। इस प्रवचन में पिछली बार गुरुदेव ने बताया था कि उनके गुरुदेव ने उनको दो चीजें सौंपी हैं। पहला है कुंडलिनी जागरण और दूसरी शक्तिपात। उच्च कोटि का कुंडलिनी जागरण क्या होता है ये भी गुरुदेव ने समझाया था। आइए अब जानते हैं शक्तिपात क्या होता है। पूज्य गुरुदेव कहते हैं, मेरे गुरु ने एक चीज और दी थी। क्या दी थी? शक्तिपात किया था। शक्तिपात बेटे उसे कहते हैं जिसमें उच्च कोटि के विचारों को कार्य रूप में परिणित करने के लिए जिस ताकत की जरूरत पड़ती है, जिस बहादुरी और हिम्मत की जरूरत पड़ती है, उसका नाम है शक्तिपात। हर चीज़ के लिए, हर विचार को आगे बढ़ाने के लिए शक्ति चाहिए। मोटर कार आपके पास है, लेकिन उसे चलाने के लिए पेट्रोल चाहिए। पेट्रोल नहीं होगा तो कार चलेगी किससे? कुंडलिनी से विवेक आ गया, विचार आ गया, निश्चय करने का हौसला आ गया कि कौन सी बात उचित है और कौन सी अनुचित है। लेकिन जो बात उचित है उसको करने के लिए ताकत चाहिए और जो अनुचित है उसे छोड़ने के लिए भी ताकत चाहिए। जो अनुचित है वो छूटता नहीं। नशे की आदत छूटती नहीं, शराब की आदत छूटती नहीं, दुराचार की आदत छूटती नहीं, कुसंस्कार छूटते नहीं, प्राण शक्ति है नहीं जिससे कि हम अपने कुसंस्कारों को चैलेंज कर सकें कि आप हटिए और आप हमें छू नहीं सकते। हमें अपनी विकृतियों से लोहा लेने के लिए ताकत चाहिए। और किसके लिए शक्ति चाहिए? श्रेष्ठ काम करने के लिए शक्ति चाहिए। किसी भी श्रेष्ठ काम करने के लिए फैसला कर लेना ही काफ़ी नहीं, किताब पढ़ लेना, विचार सुन लेना ही काफ़ी नहीं। ज़रूरत इस बात की है कि हमारे भीतर से एक साहस, एक हिम्मत उभरे जो श्रेष्ठ कामों के लिए चल पड़े और दुष्प्रवृत्तियों से लड़ पड़े। श्रेष्ठता के मार्ग पर चलने के लिए इतनी बहादुरी की ज़रूरत है जितनी कि सिपाहियों को भी नहीं पड़ती। सिपाहियों को कम ताकत की ज़रूरत है, लेकिन अपने मानसिक चोरों के विरुद्ध लड़ने के लिए बहुत बड़ी ताकत चाहिए। हम जिस चक्रव्यूह में फंसे हुए हैं उसमें से निकलने के लिए बड़ी बहादुरी की ज़रूरत है, हिम्मत की ज़रूरत है।
मेरे गुरुदेव ने मुझे यही हिम्मत दी और मेरा शक्तिपात हो गया। शक्तिपात होने के पश्चात मैं बढ़ता हुआ चला आया। उन दो चीज़ों के आधार पर मैं आगे बढ़ा। हमें हमेशा भगवान ने ही आगे बढ़ाया। श्रद्धा और विश्वास के रूप में भगवान होते हैं। भगवान ने मुझे कंधे पर बिठाकर और अंगुली पकड़कर चलाया है। भगवान क्या है? वो एक कायदा है, कानून है, एक नियम है। खुशामद से वो बिल्कुल दूर है। उसके यहाँ न पूजा करने वालों के लिए रियायत है और न पूजन ना करने वालों के लिए शिकायत भी है। भगवान तो कायदे को देखता है। बिजली का उपयोग आप कायदे से करेंगे तो वो बड़ी दयालु है और यदि बेकायदे से करेंगे तो बड़ी दुष्ट भी है, जान भी ले सकती है। जिन चीज़ों ने हमको उठाया उसे हम कुंडलिनी जागरण कहते हैं, शक्तिपात कहते हैं। हमारे गुरु का एहसान है हमारे ऊपर, जो उन्होंने हमारी दबी हुई क्षमता को जगा दिया। बीज के भीतर वृक्ष का छोटा सा हिस्सा बैठा रहता है। खाद, पानी और जमीन तीनों मिलकर उस बीज की क्षमताओं को जगाते हैं, उभारते हैं। हमारे भीतर भी जो महानताएं हैं उनको उठा देना, यही है संतों का काम, यही है भगवान का काम, यही है देवी देवताओं का काम। जब वे किसी पर दया करते हैं तो उसके भीतर की सोई हुई क्षमता को उभार देते हैं। देखिए, मेरे जीवन में यही हुआ। मैं भी यही चाहता था कि आपको बुलाकर इसी तरीके से आपकी सेवा करूं जैसे मेरे गुरु ने की। तो गुरुजी आप करिए ना सेवा। नहीं बेटे, मैं अकेले नहीं कर सकता। अगर सीप अपना मुंह बंद करके रखे तो दुनिया में कोई ऐसी स्वाति की बूंद नहीं जिसके भीतर मोती पैदा कर सके। स्वाति बूंदों के अंदर बड़ी ताकत होती है, लेकिन वो ताकत वहाँ ख़त्म हो जाती है जहाँ सीपी ने अपना मुंह बंद करके रखा है। यदि हम अपने कमरे के किवाड़ों को, खिड़कियों को बंद कर दें तो दुनिया का कोई सूरज हमारे कमरे में प्रकाश नहीं फैला सकता। इसी तरह हमारी मर्जी के बिना हमारे जीवन में कोई प्रवेश नहीं कर सकता। इसमें भगवान भी शामिल हैं, संत भी शामिल हैं। भगवान अपना तो है, पर हमारी मर्जी के बिना वो हमारी ज़िंदगी में प्रवेश नहीं कर सकता। इस संबंध में हम अपने गुरु से बहस करते रहते हैं। हम अपनी कृतज्ञता व्यक्त करने के लिए उनसे कहते हैं कि आपका अनुग्रह है, आपकी कृपा है जो आपने हमें धन्य कर दिया। वे भी कभी-कभी ठीक इन्हीं शब्दों को दोहराते हैं। वे कहते हैं कि अगर तेरे अंदर पकड़ने का, प्रकट करने का मादा ना रहा होता तो इतने लाखों लोग दुनिया में हैं, उनमें से हर किसी को हम बना सकते थे, पर किसी को नहीं बना सके। तेरे अंदर वो चीज़ थी जो तुमने पकड़ ली और हमारी कृपा को सार्थक बना दिया।
हम दोनों अपनी नम्रता प्रकट करते रहते हैं। अगर भगवान किसी पर अनुग्रह करेंगे, संत कृपा करेंगे, तो उस पर कृपा करेंगे जिसने अपने आप को इस लायक बना रखा है। मैंने कोशिश की कि आप किसी तरह अपने आप को इस लायक बना सकें तो मज़ा आ जाए। भगवान को मांगने की अपेक्षा आप अपने से मांगना शुरू करें तो बहुत अच्छा। आप मेरी बात मानें तो देने वालों की तलाश ना करें, देने वाले बहुत हैं पर असल में लेने वाले नहीं हैं, पात्रता का अभाव है। महाराज जी कोई संत दिखा दीजिए जो हमको वरदान दे सके। बेटा महात्मा के कितने वरदान दिला दूं, मैं तो तेरे हाथ में मिट्टी का ढेला दे दूंगा, वो भी तेरे लिए वरदान बन जाएगा। मीरा को गिरधर गोपाल का एक मिट्टी का ढेला वरदान दे गया था और एकलव्य को मिट्टी का एक ढेला द्रोणाचार्य बनकर आ गया था। तेरे भीतर जो क्षमता है, जहाँ कहीं भी भीतर की रोशनी रिफ्लेक्ट होगी, वही चीज़ चमत्कारी हो जाएगी। अपने आप को देख, यदि आप अपने आप को सुधार सकें तो देने वाली शक्तियाँ आपको असीम देने के लिए तैयार हैं। आप ये ख्याल मत कीजिए कि हम छोटे हैं, हमारी कोई और सहायता करेगा। आप छोटी हैसियत के हैं तो हम आपको मदद दिलाएंगे, लेकिन आप कायदे पर चलिए, कानून पर चलिए। आप किस काम के लिए मांगना चाहते हैं बताइए, हम गवाह पेश करेंगे कि हम हैसियत के कम योग्यता के होते हुए भी देवी शक्तियाँ आपको मदद करने के लिए तैयार हैं। देवी शक्तियों ने किन किन की सहायता की, चलिए गवाही पेश करता हूँ। तो अगले वीडियो में पूज्य गुरुदेव बताएंगे कि देवी शक्तियों ने किन किन लोगों पर सहायता की और कैसे लोगों पर सहायता की, किन लोगों पर वो अपनी सहायता उड़ेलती हैं।